Hello guys, welcome to our channel. This is Bilal Ashiq, third year student of BVC Patna. आज हम first year college का जो veterinary college का जो हमारा फर्स्ट ईयर का एक्सपीरियंस है वो हम आपसे शेयर करेंगे, ठीक है। तो मैं इसको टोटल टेन पॉइंट्स में डिवाइड किया हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्लासरूम के बारे में बात करेंगे, ठीक है। हमारा जो क्लासरूम है वो साठ बच्चों का स्ट्रेंथ था, ठीक है। और जो थ्योरी क्लास होती है और प्रैक्टिकल क्लास भी होती है। तो हमारी जो थ्योरी क्लास होती थी वो एक साथ होता है, ठीक है। और बट जो प्रैक्टिकल क्लास है वो आधा आधा ग्रुप, दो ग्रुप में डिवाइड हो जाता है, ठीक है। तीस ग्रुप, तीस बच्चों का एक ग्रुप होता था, तीस बच्चों का एक ग्रुप होता था, ठीक है। तो हमारा क्लास का कैसे टाइम टेबल क्या होता था, जो फर्स्ट ईयर में है तो जनरली फर्स्ट ईयर में मतलब दस बजे से हमारा क्लास स्टार्ट हो जाता था, दस बजे से, और एक घंटे की थ्योरी क्लास होती है, तो तीन क्लास होती थी, ठीक है, एक एक घंटे का। और फिर हमें एक डेढ़ घंटे का ब्रेक मिलता था, लंच लंच का ब्रेक मिलता था। और उसके बाद फिर हमारा प्रैक्टिकल क्लास होता था ढाई से साढ़े चार पाँच बजे तक, ठीक है। तो प्रैक्टिकल क्लास जो है किसी एक ग्रुप का होता, मतलब किसी एक ग्रुप का एक प्रैक्टिकल क्लास होगा, एक ही प्रैक्टिकल क्लास होता था एक दिन में, ठीक है। और आपको जो है फर्स्ट ईयर में तीन सब्जेक्ट पढ़ाया जाता है, एनाटमी, फिजियोलॉजी और एलपीएम, ठीक है। तो हमारा क्लासरूम जो है काफ़ी वेल फैसिलिटी फैसिलिटेड है, एकदम equipped with all the modern system, AC लगा होगा, बढ़िया है, और स्मार्ट क्लासरूम है, बढ़िया, कोई दिक्कत नहीं, क्लासरूम अच्छा फैसिलिटी है। और हमारा जो फिर हम टीचिंग की बात करें तो टीचिंग एक सब्जेक्ट के लिए चार चार पाँच पाँच टीचर टीचर होते हैं, ठीक है। तो टीचर भी अच्छे थे, काफ़ी सारे ही एक्सपीरियंस टीचर थे हमें, जितने सारे टीचर थे सब ऑलमोस्ट सारे ही टेन प्लस ईयर का एक्सपीरियंस था। और कुछ कुछ टीचर तो बहुत ही अच्छे एक्सप्लेन करते थे, तो बहुत ही मतलब चीज़ें आसान हो जाती थी, बट कुछ कुछ में कंप्रोमाइज़ भी करना पड़ता था। आपको अल्टीमेटली है ना, कॉलेज में आपको खुद से ही पढ़ना होता है, ठीक है। तो सा, सारे सब्जेक्ट के टीचर जो हैं सारे ही, कोई ज़रूरी नहीं है आपको उनका समझाया हुआ समझ में आ जाए, वो अपना आके है ना बता के चले जाएंगे, बट आपको खुद ही देखना होता है, ठीक है। तो हमारा टीचिंग भी मतलब बढ़िया, ठीक है। कुछ कुछ टीचर तो बहुत ही अच्छे टीचर थे, ठीक है। तो टीचिंग ओवरऑल गुड था, बढ़िया था, ठीक है। फिर हम बात करें हैं सब हॉस्टल लाइफ, हॉस्टल लाइफ के बारे में। तो हॉस्टल लाइफ अगर एक शब्द में बोले तो मतलब मस्त, हॉस्टल लाइफ मस्त था। हमारा जो कॉलेज है वो बहुत ही पुराना कॉलेज है, आज़ादी से पहले का बना हुआ हॉस्टल है। और काफ़ी बड़ा एक रूम जो है वो काफ़ी बड़ा, एक रूम में चार बंदे आराम से रह सकते हैं, चार कोना में एक एक बंदे रह जाएगा आराम से, इतना बड़ा रूम है, ठीक है। तो एक रूम में जनरली तीन लोग रहते हैं, ठीक है। और आपको हॉस्टल में वाईफाई भी लगा हुआ है, तो बढ़िया मस्त क्लास जाओ, आराम से मस्त सो जाओ, ठीक है। बेड मिलता है, चेयर मिलता है, टेबल मिलता है, कोई चीज़ की दिक्कत नहीं है, पर्सनल अलमीरा मिलेगा, ठीक है। और टॉयलेट बाथरूम है पूरा, और फिर बगल में ही मैस है, ठीक है, और बैडमिंटन कोर्ट भी है हॉस्टल में, ठीक है। तो हॉस्टल मतलब बढ़िया है, मस्त है, कोई दिक्कत नहीं, आराम से क्लास व्लास करके आइए, मस्त हो जाइए, ठीक है। हम लोग तो फर्स्ट ईयर तो ऐसे निकल जा रहा जा रहा था, वाईफाई है एकदम, नेट में कोई दिक्कत नहीं, आराम से चला सकते हो, ठीक है। और फिर हॉस्टल फिर आती है रैगिंग की बात की हॉस्टल में रैगिंग होती है या नहीं, ठीक है। तो रैगिंग तो अब नहीं होती है, ठीक है, पहले होती थी बट अब नहीं होती है रैगिंग। और जो कॉलेज है हमारा कॉलेज काफ़ी स्ट्रिक्ट है रैगिंग के लिए, आपको जगह जगह पे बैनर लगा हुआ है रैगिंग स्ट्रिक्टली प्रोहिबिटेड, ठीक है। तो रैगिंग जो है वो काफ़ी कॉलेज एक्टिव भी है इस मैटर पे, वो अगर उनको ज़रा भी पता चल जाए, थोड़ा सा भनक भी मिल जाए कि रैगिंग लिया जा रहा है तो उन पे स्ट्रिक्ट एक्शन लिया जाता है, ठीक है। तो रैगिंग नहीं होती है, बट हाँ हमें इंट्रोडक्टरी क्लास जो है हमारे सीनियर इंट्रोडक्टरी क्लास लेते थे, ठीक है। अ, मतलब अ, हमें बुलाया जाता था सारे बच्चों को एक साथ, अ, सब सब जो है अपना अपना इंट्रोडक्टरी इंट्रोडक्शन देते थे कि तुम तुम्हारा नाम क्या है, पापा का नाम क्या है, कहाँ से हो, डिस्ट्रिक्ट कौन सा होम डिस्ट्रिक्ट क्या है, ठीक है, ट्वेल्थ कब किया, टेंथ कब किया, हॉबी क्या है तुम्हारी, ठीक है, क्या मतलब हॉबी क्या है। तो ये इंट्रोडक्टरी क्लास जो है सारे सीनियर इमीडिएट सीनियर आते थे, फिर सुपर सीनियर, अलग अलग सीनियर है ना, स्टार्टिंग में आते थे और ये इंट्रोडक्टरी मतलब इंट्रोडक्शन होता था हमारा। तो रैगिंग के नाम पे यही एक इंट्रोडक्शन हुआ था, ठीक है। अब तो वो भी बहुत कम होता है, ठीक है। हम लोग हम लोग तो मतलब इंट्रोडक्शन दिए भी हमारे सीनियर को, हमारा जूनियर तो वो उतना भी नहीं हुआ, ठीक है। तो अब काफ़ी इंट्रोडक्शन भी वो भी कम हो चुका है, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे गार्जियन का वो होता है, शिकायत होता है इतना में भी कि नहीं हमें ये सब इंटरेस्ट नहीं है, ठीक है। हालांकि ये बहुत ही हेल्पफुल होता है, ठीक है। आप अगर सीनियर से आपको इस तरीके से आपका है ना, सीनियर से इन ये हो जाता है, फिर आपको जान पहचान हो जाता है, तो आपको बहुत काम आते हैं सीनियर। एग्ज़ाम में जो है बहुत हेल्प मिलती है सीनियर से, ठीक है। कभी बीमार वगैरह पड़ते हो तो सीनियर ही आपका टेक केयर करेंगे, ठीक है। और कहीं जाते भी हो तो आपको सीनियर का हेल्प लेना पड़ेगा, ठीक है, आगे भी फ्यूचर में। तो इसलिए जो है वो इंट्रोडक्टरी क्लास होती है। तो ये हमारा हॉस्टल के, के बारे में हो गया। फिर उसके बाद आता है एग्ज़ाम। तो एग्ज़ाम जो है जनरली एग्ज़ाम हम तीन एग्ज़ाम होता है इंटरनल एग्ज़ाम कॉलेज में जो है इंटरनल एग्ज़ाम्स के नाम से तीन एग्ज़ाम होता है। तो जब थर्टी थ्री परसेंट सिलेबस आपका कंप्लीट हो जाएगा तो फर्स्ट इंटरनल एग्ज़ाम होता है। फिर उसके बाद अगर सिक्सटी सिक्स परसेंट सिलेबस जब कंप्लीट होता है तो सेकेंड इंटरनल एग्ज़ाम होता है। जब सारी सिलेबस कंप्लीट हो जाती है तो थर्ड इंटरनल एग्ज़ाम होता है। फिर तीनों इंटरनल एग्ज़ाम होने के बाद हमारा फोर्थ एग्ज़ाम होता है, वो होता है उसको एक्सटर्नल एग्ज़ाम बोलते हैं या फिर एनुअल एग्ज़ाम बोल दो, ठीक है। वो दे करके हम लोग नेक्स्ट ईयर में जाते हैं, ठीक है। तो इन इंटरनल एग्ज़ाम मतलब एग्ज़ाम पास करना उतना टफ नहीं है।
मतलब कुछ सेलेक्टेड क्वेश्चन होते हैं, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन होते हैं, आप सीनियर से पूछ सकते हो, टीचर भी बताते हैं, ठीक है। तो वो सब देख करके पढ़ के आप आसानी से एग्ज़ाम पास कर सकते हो। अगर अच्छे से आप क्लास की हो तो दो तीन दिन एग्ज़ाम से दो तीन दिन पढ़ के भी पास कर सकते हैं, ठीक है, अगर आप कैपेबल हो उतना तो, ठीक है। बट हाँ, इतना ईजी भी नहीं है कि नहीं पढ़ के मतलब पास कर जाओ, ऐसा भी नहीं है। बट हाँ, आपको थोड़ा स्मार्ट तरीके से अप्रोच करना होगा, जो इम्पोर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं उसको पढ़ लो तो आसानी से एग्ज़ाम पास कर सकते हैं, ठीक है। और फिर हमारा जो इंटरनल एग्ज़ाम होता है वो एक घंटे का होता है, ठीक है, एक घंटे का होगा। इसमें कोई प्रैक्टिकल नहीं होता और कोई वाइवा भी नहीं होता, ठीक है। बट एक्सटर्नल एग्ज़ाम जो होता है वो एक्सटर्नल एग्ज़ाम में आपका प्रैक्ट थ्योरी पेपर भी होता है, फिर प्रैक्टिकल होता है और वाइवा भी होता है, ठीक है। तो सब हो जाता है, ठीक है। आपको सब जब आओगे तो पता चल जाएगा और सब पता सीनियर लोग गाइड कर देते हैं तो इजी हो जाता है, ठीक है। फिर ये हमारा हाँ, और हम लोग का हम मैं ट्वेंटी बैच हूँ, तो हमारा जो है स्टार्टिंग उस टाइम कोविड चल रहा था, तो हमारा कुछ क्लास जो है ऑनलाइन हुआ था, ठीक है। तो ऑनलाइन क्लास में ऑनलाइन क्लास में उसको मज़ा नहीं आता था, मतलब बस हाँ क्लास चल रही है, टीचर क्लास ले रहे हैं, हम लोग का कैमरा ऑफ करके मस्त सो रहे हैं, कुछ कर रहे हैं, तो उतना सीरियस है। कुछ कुछ क्लास कुछ कुछ टीचर स्ट्रिक्ट रहते थे तो उनका क्लास करते थे, बाकी मज़ा नहीं आया था ऑनलाइन क्लास में, बिल्कुल मज़ा। प्रैक्टिकल में क्या ही करेंगे ऑनलाइन में, ठीक है, तो बिल्कुल मज़ा नहीं आता था। बट हाँ <laughs> घर पे रहो, आराम से चिल करो, ऐसा था, ठीक है। ऑनलाइन क्लास, हमारा एग्ज़ाम भी ऑनलाइन हुआ था, एक इंटरनल दो इंटरनल जो है ऑनलाइन ही हुआ था, तो वो भी मतलब उसमें भी उतना मज़ा नहीं आया, मतलब टफ ईजी हो जाता है ऑनलाइन एग्ज़ाम होता है तो चीटिंग यू ना, जो चीटिंग करना आसान हो जाता है थोड़ा, ठीक है। तो ये ऑनलाइन के एग्ज़ाम के क्लास के बारे में हो गया। फिर हम अगर एकेडमिक्स की बात करें तो एकेडमिक्स में हमारे कॉलेज में जो है कल्चरल प्रोग्राम होता है बहुत सारा। आपके पास कितना टैलेंट है, कितना सिंगिंग डांसिंग जो भी है आपका, मतलब बहुत सारा कल्चरल एक्टिविटीज़ होता है, तो वहाँ पे आप आराम से दिखा सकते हो जितना आपके पास पोटेंशियल है, जो भी कैपेबिलिटीज़ है सब बढ़िया से दिखा सकते हो, ठीक है। वो सब बहुत होता है, और इंडिपेंडेंस डे पे, रिपब्लिक डे पे, कॉलेज का फाउंडेशन डे, ये सब पे ये सब प्रोग्राम होता रहता है, अक्सर होता रहता है। फिर स्पोर्ट्स फेस्ट भी, स्पोर्ट्स भी होता है, इंटर कॉलेज स्पोर्ट्स होता है, ठीक है। जो Bihar veterinary college है, ये अब Bihar एनिमल साइंस यूनिवर्सिटी से इस्टेब्लिश्ड है, तो इसके अंदर तीन कॉलेज आता है, ठीक है। तीन कॉलेज आता है तो तीनों कॉलेज के बीच में इंट्रा स्पोर्ट्स होता है, ठीक है। इंट्रा स्पोर्ट्स अभी हुआ था कुछ मंथ पहले, तो काफ़ी मज़ा आता है, ठीक है। इंटर स्पोर्ट्स में बहुत सारा चीज़ होता है, वो वॉलीबॉल होता है, क्रिकेट होता है, टेबल टेनिस होता है, बैडमिंटन होता है, कबड्डी होता है, ठीक है, बहुत सारी चीज़ें होती है, ठीक है। तो लॉन्ग जंप, हाई जंप सब होता है। और फिर इंटर कॉलेज के बाद फिर अगर आप सेलेक्ट होते हो तो इंटर कॉलेज भी, इंटर कॉलेज स्पोर्ट्स भी होता है, ठीक है। अभी हमारा इसी जनवरी के लास्ट में इंटर कॉलेज इंटर कॉलेज है हिसार के साथ आई थिंक हिसार के साथ है इंटर कॉलेज स्पोर्ट्स है। मुझे उतना स्पोर्ट्स वगैरह में इंटरेस्ट नहीं है इसलिए मुझे उतना इन्फॉर्मेशन नहीं है। बट हाँ इंटर इंटर कॉलेज भी स्पोर्ट्स होने वाला है अभी, ठीक है। तो स्पोर्ट्स वगैरह एकेडमिक्स की तरफ से होता रहता है। और कॉलेज की फेस्ट की बात करें तो कोई स्पेसिफिक पार्टिकुलर फेस्ट तो नहीं है हमारे कॉलेज में ऐसा, बट हाँ सरस्वती पूजा जो है वो होता है और काफ़ी अच्छे तरीके से मनाया जाता है, बहुत ही बढ़िया मतलब तैयारी किया जाता है और बहुत मज़ा आता है उसमें। सरस्वती पूजा में आप डांस सिंगिंग वगैरह जो भी प्रोग्राम हो, मतलब जो भी आपका टैलेंट है सब दिखा सकते हो, पार्टिसिपेट कर सकते हो, उसमें काफ़ी मज़ा आता है, एकदम चिल मस्त चिल करते हैं लोग, ठीक है। तो वो एक फेस्ट की तरह ही होता है सरस्वती पूजा, ठीक है। तो ये कुछ था जो हम लोग फर्स्ट, हाँ और एक और बात आता है दिमाग में बच्चों को जो veterinary लेते टाइम कि हम veterinary ले लें और फिर हम वापस से neet का एग्ज़ाम देंगे कि नहीं, या neet का एग्ज़ाम देना चाहिए या नहीं देना चाहिए, या देना है मुझे जाना है मेरे, तो ऑफकोर्स हाँ दे सकते हो, आप neet का एग्ज़ाम दे सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। मेरे बैच वाले भी बहुत सारे दिए थे और देते भी हैं और हुआ भी, ठीक है, तो होता भी है। वो आपको खुद मैनेज करना कॉलेज भी और एग्ज़ाम का प्रिपरेशन भी वो आपके ऊपर है, ठीक है, आप किस तरीके से मैनेज करते हो। बट हाँ टाइम काफ़ी मिलता है, तो अगर आप चाहते हो प्रिपरेशन करना कॉलेज में आने के बाद भी तो आप प्रिपरेशन कर सकते हो, एग्ज़ाम दे भी सकते हो, ठीक है। तो दे करके जाते भी हैं, ठीक है, तो इसमें ऐसा कुछ नहीं है। और हाँ लेकिन एक कंडीशन है, कॉलेज का जो बॉन्ड है, ठीक है, तीन लाख का बॉन्ड है, तो आपको वो बॉन्ड भरना पड़ेगा। अगर आप कॉलेज छोड़ के जाते हो, सीट छोड़ते हो, तो तीन लाख का बॉन्ड भरना पड़ेगा, ठीक है। ये यहाँ पे आप ये आ, सोच लेना, ठीक है। तो बाकी कोई दिक्कत नहीं, आप जा सकते हो, आराम से जा सकते हो, ठीक है। और और क्या बताऊँ, हाँ फार्म हम लोग को फर्स्ट ईयर में जो है फार्म पे घुमाने के लिए ले गया था और फार्म पे ले जाया जाएगा। फार्म के बाद फार्म पे ले जाते हैं और अलग अलग ब्रीड होते हैं, ठीक है। जो भी एनिमल है, काउ है, सीप है, गोट है, बफेलो है, सब है, तो उसका अलग अलग ब्रीड है, तो ब्रीड को आइडेंटिफाई करना होता है, ठीक है। तो ब्रीड आइडेंटिफिकेशन के लिए हमें फार्म पे ले जाया जाता है। फिर हमें जू भी ले गया था, ठीक है, जू भी ले गया, वहाँ भी ले जाएंगे और वहाँ पे वाइल्ड एनिमल के बारे में कुछ इंट्रो मतलब इंट्रोड्यूस कराएंगे वाइल्ड एनिमल से, ठीक है। तो जू भी घुमाया जाएगा आपको। और हाँ कॉलेज के <laughs> तरफ से इस बार राजगीर टूर पे भी ले गया था, तो राजगीर भी ले जाता, फर्स्ट ईयर में भी ले, जूनियर हमारे जूनियर थे उनको भी फर्स्ट ईयर में ले गए, तो राजगीर आपको टूर पे ले जाया जा सकता है। और बाकी मतलब जितना आप सोच के आओगे उससे काफ़ी अच्छा मिलेगा, मतलब मस्त एकदम। इंट्रो फर्स्ट ईयर में तो इंट्रोडक्शन लेते ही समझ कॉलेज को समझने में ऐसे निकल जाता है, ठीक है, पता ही नहीं चला। हाँ होली होली <laughs> भूल नहीं सकते, होली सेलिब्रेशन होता है तो उसमें बहुत ही मज़ा आया था, मतलब बहुत ही एकदम फ़न करोगे, मस्त जो करना आप सब कुछ कर सकते हो। हॉस्टल में बढ़िया इंतजाम होता है, खूब डांसिंग उन्सिंग सिंगिंग का और भी चीज़ होता है जो आप सोच रहे हो वो सब भी होता है, ठीक है। तो एकदम मस्त एंजॉय करोगे, होली में बहुत मज़ा आया था हम लोग को। तो ऐसी बहुत सारी फ़न करने को मिलेगा, बहुत सारे दोस्त मिलेंगे, ठीक है, अलग अलग स्टेट से भी आते हैं, वी सी आई से आते हैं, ठीक है। तो मतलब दोस्त मिलेंगे आपको, काफ़ी मज़ा आएगा। हॉस्टल एकदम मस्त है और हमारा जो कॉलेज का लोकेशन एकदम परफेक्ट लोकेशन है, पटना का बेली रोड जो है, बेली रोड में ही है, एयरपोर्ट के जस्ट बगल में है, तो अच्छा काफ़ी अच्छा लोकेशन पे है, ठीक है। आज इस वीडियो में इतना ही।